सबसे पहले चलता था टेलीग्राम, फिर आया वो बड़ा सा गोल घुमाने वाला रोटरी फोन, और अब तो हमारा मोबाइल फोन हमारे हाथ की हथेली में फिट हो जाता है। ऐसे ही कंप्यूटर से इजाद हुआ लैपटॉप, और अब तो एआई का जमाना है। बॉक्स कैमरा से आए फिल्म कैमरा और अब डिजिटल, ग्रामोफोन से कैसेट और अब म्यूजिक ऑनलाइन ही मिल जाती है। नवाचार या नवीनीकरण, जिसे हम इनोवेशन कहते हैं, उसने हमारी जिंदगी के हर हिस्से को प्रभावित किया है। आप अपनी ही जिंदगी में आज इसका स्कोप तो देखिए। अगर ऑटोमोबाइल्स की बात करें तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, सेल्फ ड्राइविंग कार्स हैं और हाइब्रिड्स। फाइनेंशियल सेक्टर में यूपीआई, ब्लॉकचेन और पेमेंट एग्रीगेटर्स। एनर्जी के क्षेत्र में हम डिसरप्शन देख रहे हैं कई जगहों पर, हाइड्रोजन टेक्नोलॉजी, बैटरी स्टोरेज और ग्रिड इंटीग्रेशन। कंजम्पशन में क्विक कॉमर्स, यानी घर बैठे जो आप ग्रोसरीज या छोटी बड़ी हर चीज ऑर्डर कर देते हैं, ऑगमेंटेड या वर्चुअल रियलिटी और अलग-अलग चैनल्स को एक साथ जोड़ना ताकि कस्टमर का एक्सपीरियंस और अच्छा बनाया जा सके। ये सभी इनोवेशन ही तो है। मीडिया और एंटरटेनमेंट में जो आप ओटीटी प्लेटफॉर्म्स देखते हैं, डिजिटल कंटेंट्स या एड्स देखते हैं और ऑनलाइन म्यूजिक सुनते हैं, टेक्नोलॉजी में AI, cloud computing, data centres, हम देख ही रहे हैं कि रोबोट्स और ड्रोन्स इंडस्ट्री और मैन्युफैक्चरिंग के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। थ्री डी प्रिंटिंग और नैनो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है। हेल्थ केयर में मेडटेक, ई फार्मेसीज, बायोटेक्नोलॉजी, ऐसा लगता है जैसे हमारी एकमात्र सीमा है हमारी कल्पना की क्षमता। और इंडिया में तो इनोवेशन का पोटेंशियल बहुत है। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम हमारे यहाँ है। टैलेंट की कोई कमी नहीं है। क्या आप जानते हैं कि इंडिया में हर साल 25 लाख स्टेम ग्रेजुएट्स पैदा होते हैं? सरकारी पॉलिसीज जैसे अटल इनोवेशन मिशन हो या इंडिया स्टार्टअप इनिशिएटिव, इन सबने बहुत सपोर्ट दिया है। साथ ही हमारी तेजी से बढ़ती हुई consumer market, the great Indian middle class, और इन सबको साथ जोड़ता है एक स्ट्रॉन्ग डिजिटल और फंडिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर। तो ये सही टाइम है SBI इनोवेटिव अपॉर्चुनिटीज फंड का, जिसके फंड मैनेजर हैं प्रसाद पडाला। SBI innovative opportunities fund एक थीमैटिक फंड है जो इनोवेटर्स की तीन कैटेगरीज पे फोकस करेगा। पहली, प्रोडक्ट या सर्विस इनोवेटर्स, यानी वो कंपनीज जो कुछ नया बनाते हैं या रिसर्च और डेवलपमेंट में काफी इन्वेस्टमेंट करते हैं कि मौजूदा मार्केट को ही चैलेंज कर दें या फिर नया मार्केट ही बना दें। दूसरा फोकस एरिया है प्रोसेस इनोवेटर्स, वो कंपनीज जो बिजनेस मॉडल्स को टेक्नोलॉजी या प्रोसेस की उन्नति से डिसरप्ट कर दें।
और तीसरी कैटेगरी है इनोवेशन अडैप्टर्स, ऐसी कंपनीज जो इनोवेटिव बिजनेस मॉडल्स, प्रोडक्ट्स या सर्विसेज को आंशिक या पूरे तरीके से अडॉप्ट कर लें।
The SBI Innovative Opportunities Fund is a thematic fund. It would be a multi-sector market cap agnostic fund. It would be well diversified with around 30 to 40 stocks in the portfolio. And in terms of the management style, it will be very actively managed because in our universe of innovative companies, things can change very dynamically. It can be a new competition which can be coming in and disrupting the existing players, or it can be a small technology change that can completely make the business models irrelevant, or it could be a small regulation change that can completely disrupt how things are done. So we would be looking for resilient business models and strong competitive advantages and business modes. Second, we will be looking for growth and longevity of growth, which is very important to us. Third, we will be looking for ability to generate strong cash flows and return on equity in the long run. Finally, we will be looking for reasonable valuations which can be justified with current fundamentals and our inherent assumptions.
SBI innovative opportunities fund उन इन्वेस्टर्स के लिए सही है जो अपने लॉन्ग टर्म ग्रोथ ओरिएंटेड portfolios में इनोवेशन, डिसरप्टिव आइडियाज का तड़का डालना चाहते हैं। SBI इनोवेटिव अपॉर्चुनिटीज फंड में आप पाँच सौ रुपए SIP और पाँच हजार रुपए लमसम से अपने निवेश की शुरुआत कर सकते हैं। इस फंड की और जानकारी आपको अपने म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर या फाइनेंशियल एडवाइजर से मिल सकती है। देखने के लिए शुक्रिया। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके निवेश का ये सफर कामयाब हो।
म्यूचुअल फंड एवं निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।